बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम डिफरेंट स्टाइल ऑफ रेफरेंसिंग पे लेक्चर टू को कवर करेंगे और टुडे जो आज हम फोकस करेंगे वो basically on tools and techniques. कौन से टूल्स और टेक्निक को यूज़ करते हुए हम रेफरेंसिंग कर सकते हैं क्विकली अपने रिसर्च आर्टिकल्स के लिए, थीसिस या सिनॉप्सिस वगैरह के लिए। सो लेट्स स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके, सबसे पहले आज हम कवर करेंगे कि सर्च क्या है, सर्च की टेक्निक क्या है और जर्नल सर्च और डीप सर्च में डिफरेंस क्या है और uh, किस तरीके से अगर आप डीप सर्च की टेक्निक को इस्तेमाल करके आप uh, अपने जो कंटेंट हैं, रेलेवेंट कंटेंट्स जो हैं रिसर्च आर्टिकल से रिलेटेड या टॉपिक से रिलेटेड जो रेलेवेंट कंटेंट्स हैं, रिसर्च आर्टिकल्स हैं, आइदर बुक्स हैं, तो वो आप किस तरीके से सर्च कर सकते हैं। वन वे कि आप जर्नल सर्च करते हैं गूगल में, तो what is difference between Google search and Google Scholar search, तो उसमें क्या डिफरेंस आता है, स्कॉलरली आर्टिकल किस तरीके से उन पे डिफरेंट फ़िल्टर अप्लाई करके आप अपने डिज़ायर्ड आर्टिकल्स को क्विकली एक्सेस कर सकते हैं। And then comes toward PubMed. PubMed में आप कौन कौन से फ़िल्टर अप्लाई कर सकते हैं और मेडिकल साइंसेज या बायोलॉजिकल साइंसेज से रिलेटेड जितना भी डेटा है वो आप क्विकली रिट्रीव कर सकते हैं। सो फर्स्ट uh, जो पार्ट ऑफ द लेक्चर होगा उसमें हम सर्चिंग पे बात करेंगे। सेकंड पार्ट पे हम बात करेंगे टूल्स और सर्वर्स की, जो इन्हीं आर्टिकल से आपको रेफरेंस बनाने में मदद देंगे, जिसमें आज मोस्टली हम जो है वो बात करेंगे ज़ोटेरो की। उसके अलावा एंड नोट है, मेंडले है और बहुत सारे टूल्स हैं। तो आप अगर एक कोई टूल सीख लेते हैं तो दूसरे टूल्स को इस्तेमाल करना मुश्किल नहीं होगा आपके लिए, क्योंकि इंटरफेस somehow somewhere same होगा। फिर अगर आपको कुछ रेफरेंस स्टाइल अगर ज़ोटेरो, एंड नोट या मेंडले में नहीं मिल रहे तो आप उनको कौन से डिफरेंट ऑनलाइन सर्वर अवेलेबल हैं जिसमें आप उनको कन्वर्ट कर सकते हैं और रिसर्च आर्टिकल किसी जर्नल में आपने भेजना है तो उसको क्विकली किस तरीके से कन्वर्ट करके आप भेज सकते हैं। मोस्टली जो प्रॉब्लम आता है वो प्लगइन्स का आता है कि आपने माइक्रोसॉफ्ट एज के साथ, क्रोम के साथ या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो प्लगइन्स हैं वो इंस्टॉल करने में स्टूडेंट्स को ज़्यादा दुश्वारी पेश आती है, तो उस पर at the end of the lecture हम बात करेंगे कि किस तरीके से प्लगइन्स को हम आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। Okay, so first thing is कि हम देखते हैं कि हमने बेसिकली सर्च कैसे करनी है। ओके, फर्स्ट आपने अपना टॉपिक सेलेक्ट कर लेना है, एरिया सेलेक्ट कर लेना है और उससे रेलेवेंट जो कीवर्ड्स हैं वो सिलेक्ट कर लेने हैं और फिर आपने देख लेना है कि जर्नल अगर गूगल सर्च करते हैं तो उसमें आपके पास क्या रिज़ल्ट आते हैं और फिर गूगल स्कॉलर्स में आपसे वो किस तरीके से बेनिफिशिएंट होगा आपके लिए।
for searching to find the scientific research articles and at the end हम देखेंगे कि N C B I PubMed में हम किस तरीके से सर्चिंग को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट गूगल में हम देख लेते हैं and my keywords are deep learning for gene production. अगर हम क्लिक करते हैं तो देखें सबसे पहले आपके पास स्कॉलरली आर्टिकल आ रहे हैं डीप लर्निंग के लिए फॉर जीन प्रोडक्शन, तो आप ये डायरेक्टली रिजल्ट ले सकते हैं गूगल स्कॉलर से। Then comes toward third, अगर रेफरेंस देखें तो that is N C B I. तो मोस्टली जो आपको फ्री रिसर्च आर्टिकल मिलेंगे वो एन सी बी आई के प्लेटफॉर्म से मिल जाएंगे। And then comes toward different जो हैं वो for example I triple E जो है उसके जर्नल्स के लिंक आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ से आप डायरेक्टली I triple E के जर्नल को एक्सेस कर सकते हैं या फिर साइंस डायरेक्ट है तो उसके जर्नल को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको इनडायरेक्टली दूसरे जो जर्नल्स की वेबसाइट हैं या दूसरे डेटाबेसेस हैं वो गूगल आपको वहाँ पे लेके जाता है, तो आप बेसिकली रीडायरेक्ट हो रहे हैं। तो इस टाइम को सेव करने के लिए, क्विकली डायरेक्ट सर्च करने के लिए जो है it would be better कि आप जो है डायरेक्टली वो सर्च करें गूगल स्कॉलर पे करें या फिर एन सी बी आई में करें, ताकि आपका टाइम सेव हो सके और आपको रेलेवेंट जो इन्फॉर्मेशन है, रेलेवेंट रिसर्च आर्टिकल जो हैं वो क्विकली मिल सकें। For example it would take some time, तो ये आपके पास एक आर्टिकल आ गया जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं in the form of P D F from this Science Direct site. और टू सम एक्सटेंट कुछ आर्टिकल ऐसे होंगे जो पेड होंगे जो आप डाउनलोड नहीं कर सकेंगे, तो लेटर ऑन जो डीप सर्च का एक लेक्चर होगा उसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट वो आर्टिकल्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप गूगल स्कॉलर्स गूगल से भी डायरेक्टली जा सकते हैं, लेकिन वो आपको डायरेक्ट करेगा दूसरी वेबसाइट्स पे और सर्वर्स पे, और या फिर आप जो है वो डायरेक्टली जो है अपनी क्यूरी वर्ड्स जो हैं वो सर्च कर सकते हैं गूगल स्कॉलर में, ताकि आपको अपने डिज़ायर रिसर्च आर्टिकल मिल सकें। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि यही अगर हम कीवर्ड सर्च करते हैं गूगल स्कॉलर में तो आपके पास जो है वो डायरेक्ट रिजल्ट जो हैं वो ऑप्टिमाइज आएंगे और तमाम के तमाम जो हैं वो डायरेक्ट, अब यहाँ पे देखें तो डायरेक्ट जो हैं वो लेटेस्ट रिसर्च आर्टिकल आपके पास आ रहे हैं। For example gene production in metagenomics fragments with deep learning है, और this is a deep learning based on multi models ensemble matter, और आपको इस तरीके से आप इनको डायरेक्टली यहाँ से जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और फिर अगर आपको लेटेस्ट आर्टिकल चाहिए तो आप डेट वाइज 2019 का, 16 का या 2020 का या either in the custom range, for example 2016 से लेकर या 2015 से लेकर आपने जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी तक आर्टिकल ढूंढने हैं तो आप इसको सर्च को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, डेट वाइज सॉर्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपके पास जो लेटेस्ट रिसर्च आर्टिकल होंगे वो आपको इस गूगल स्कॉलर से आसानी से मिल जाएंगे और आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं और फिर आप उनको डाउनलोड करके अपनी रिसर्च आर्टिकल या थीसिस में साइट कर सकते हैं। और third one is N C B I कि एन सी बी आई हमारे पास कितने फीचर्स हैं। अब यहाँ पे आपने देखा होगा कि जनरल गूगल स्कॉलर से जनरल गूगल से गूगल स्कॉलर में ज़्यादा आपके पास ऑप्शंस हैं। आप डेट वाइज कस्टमाइज़ कर सकते हैं और आपके पास यहाँ सिर्फ रिसर्च आर्टिकल्स ही आएंगे। तो next is N C B I PubMed. आप पबमेड जनरल गूगल में भी लिखेंगे तो आपको N C B I dot N L M dot N I H dot G O V की वेबसाइट मिल जाएगी, वहाँ से भी आप क्लिक करके आ सकते हैं। अब हम एन सी बी आई पे कीवर्ड सर्च करते हैं deep learning for gene prediction और सर्च करते हैं तो देखते हैं तो ये किस तरीके से आपको दे रहा है। नाउ यहाँ पे आप देखें we have more options कि आपको जस्ट एब्स्ट्रैक्ट चाहिए, फ्री फुल टेक्स्ट चाहिए आपको वो अवेलेबल है, फुल टेक्स्ट अवेलेबल है। Then we have books and documents if you are looking for clinic clinical trials data, तो उसके मेटा एनालिसिस, रिव्यू आर्टिकल्स, तो ये तमाम ऑप्शन यहाँ पे आपको अवेलेबल हैं और जिनको आप सिस्टमेटिक रिव्यूज़ आप सर्च करना चाहते हैं तो वो भी आप फ़िल्टर अप्लाई कर सकते हैं। Then last one year, five year, ten year custom range में, और फिर एडिशनल फीचर्स जो हैं ऑन the basis of जो जर्नल आर्टिकल्स हैं या लेक्चर की बेसिस पे हैं या केस रिपोर्ट्स हैं तो उनकी बेसिस पे, स्पीशीज़ के बेसिस पे, ठीक है। तो ये डिफरेंट एडिशनल फीचर्स हैं जो कि फ़िल्टर्स कर सकते हैं और अपने आप डिज़ायर आर्टिकल जो हैं जो आपकी स्टडी से, रिसर्च स्टडी से रेलेवेंट होंगे वो बड़ी आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक फ़िल्टर अप्लाई किया है फुल फ्री टेक्स्ट और मुझे सिर्फ रिव्यू आर्टिकल है क्योंकि मैंने इंट्रोडक्शन लिखना है तो इसके लिए रिव्यू आर्टिकल बेस्ट होंगे। मैंने रिव्यू आर्टिकल को सिलेक्ट कर लिया and then I select third filter कि मुझे five year, past five year के पेपर ही चाहिए, तो you can directly go for that. और अब आपके पास जो भी पेपर आएंगे that would be full free text review article और आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं और उनको यूज़ कर सकते हैं। सो, इस तरीके से आपके पास डिफरेंट मल्टीपल टैब्स में मैं डिफरेंट रिसर्च आर्टिकल्स को ओपन कर रहा हूँ। Now this is the complete article, ठीक है। इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि हमारा सेकंड था कि आप ज़ोटेरो को कैसे यूज़ करेंगे, so I have already installed Zotero plugin, तो आप साथ साथ ज़ोटेरो को This icon जो है सेव टू ज़ोटेरो आइकन आपकी uh, जो है एड्रेस बार के साथ आ जाएगा। तो उसको क्लिक करते रहेंगे तो आपके ये तमाम आर्टिकल डायरेक्टली ज़ोटेरो की जो करंट लाइब्रेरी होगी, करंट वर्किंग लाइब्रेरी होगी, उसमें स्टोर हो जाएंगे। तो इस तरीके से अपने आप डिफरेंट लाइब्रेरीज़ बना सकते हैं, उनको रीनेम कर सकते हैं, ठीक है, और उनको अपने आर्टिकल्स को टॉपिक बाय टॉपिक जो है वो स्टोर कर सकते हैं। तो this is the first portion of the lecture कि आपने सर्च किस तरीके से करनी है और सर्च को ऑप्टिमाइज़ किस तरीके से करना है और आर्टिकल्स को डाउनलोड कैसे करना है। अगर आप ज़ोटेरो में सेव नहीं करना चाहते, डायरेक्टली पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो भी आप डायरेक्टली जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं रिसर्च आर्टिकल्स को in the form of PDF. तो यहाँ पे आपने पीडीएफ के बटन को, आइकन को क्लिक करना है और आपके पास वो पीडीएफ की फॉर्म में आ जाएगा। And then you have to click on save option here. तो आपके पास ये जो है article after loading, it would take some time क्योंकि नेट स्लो है। तो uh, उसके बाद आप इस आर्टिकल को क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। ओके, जैसे ही आर्टिकल uh, जो है वो डाउनलोड होगा तो you can click on save button और फिर आप उसको डिज़ायर टारगेट पे फॉर एग्जांपल रिसर्च आर्टिकल के नाम से, ठीक है, और uh, मैं इसे सेव करता हूँ deep learning for gene production article one के नाम से, ठीक है, तो आप इसे सेव कर सकते हैं इस तरीके से। तो अपनी एक पर्सनल लाइब्रेरी भी आप बना सकते हैं ताकि आपके पास उसी टॉपिक की जो रेलेवेंट आर्टिकल्स हैं, रिव्यू आर्टिकल हैं या रिसर्च आर्टिकल हैं, तो वो उस लाइब्रेरी में महफूज रहें। सो, अभी हमने बेसिकली देखा कि गूगल में जर्नल सर्च, फिर गूगल स्कॉलर और एनसीबीआई में किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं, क्यूरी की ऑप्टिमाइजेशन। इसके अलावा और बहुत सारी टेक्निक हैं जो कि आपको सर्चिंग के लेक्चर में सिखाई जाएंगी कि आप वेब ऑफ साइंस को कैसे यूज़ कर सकते हैं, door of open access journal, DOAJ की वेबसाइट है एक और, और इसी तरीके से साइहब में आप जो पेड रिसर्च आर्टिकल होंगे उनको किस तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो डिफरेंट सर्चिंग टेक्निक हैं जो कि उस लेक्चर में हम डीपली कवर करेंगे, क्योंकि आज हमारा फोकस जो है वो बेसिकली है कि आपने जो है इन टेक्स्ट साइटेशन और रेफरेंस किस तरीके से जनरेट करने हैं डिफरेंट फॉर्मेट्स में, लाइक like, जिस तरीके से इस आर्टिकल में जो है वो रेफरेंस साइट किए गए हैं, टेक्स्ट साइटेशन है and then at the end different references हैं, ठीक है। तो ये आप किस तरीके से क्विकली uh, जो है वो by using different tools जनरेट कर सकते हैं फॉर आप अपनी रिसर्च आर्टिकल के लिए या थीसिस के लिए। तो अब हम सेकंड फ़ेज़ की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम टूल्स किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का हमारा फोकस टॉपिक और टूल जो होगा वो है ज़ोटेरो। सो बेसिकली ज़ोटेरो जो है वो आपका पर्सनल रिसर्च असिस्टेंट है। आप Zotero dot O R G पे जाएंगे तो आपके पास ज़ोटेरो को आप डाउनलोड कर सकते हैं for Window, for Mac operating system, for different operating system. और इसी तरीके से आप उसके जो प्लगइन्स हैं, जो कनेक्टर हैं फॉर क्रोम, फॉर फायरफॉक्स और माइक्रोसॉफ्ट एज, तो डिफरेंट ब्राउज़र के लिए आप उसके कनेक्टर और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के लिए जो है उसके प्लगइन्स इंस्टॉल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल फर्स्ट अगर आपने ज़ोटेरो को डाउनलोड कर लिया है तो उसके बाद आप जो है वो कनेक्टर जो है वो एज के लिए इंस्टॉल करेंगे। It would take some time. और उसके बाद जो है वो आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो कनेक्टर हैं वो आपने क्या करने हैं, इंस्टॉल करने हैं। ठीक है, आ, उसके इंस्टॉलेशन के बाद जो है वो आप इसको यूज़ कर सकते हैं in Microsoft Word. So this is the Zotero home page. तो ज़ोटेरो के प्लगइन आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आपने जस्ट क्लिक करना है download option and after that उसके बाद जो है वो यहाँ पे आपकी ज़ोटेरो जो है सेटअप इंस्टॉल होना शुरू हो गया। और उसके बाद आपने जस्ट जिस तरह नॉर्मली डिफरेंट सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं तो वो आपने इंस्टॉल कर देने। और उसके बाद फिर जो कनेक्टर होगा, जो भी आपका ब्राउज़र होगा, जिस ब्राउज़र से आप डाउनलोड कर रहे होंगे, ऑटोमेटिकली उसका कनेक्टर भी आपके पास आ जाएगा। तो आपने इस कनेक्टर को भी इंस्टॉल कर लेना है। आफ्टर इंस्टॉलेशन आप आफ्टर इंस्टॉलेशन आपके पास जो है वो ज़ोटेरो का जो आइकन है, आइदर जी और this icon, ये आपके एड्रेस बार के साथ आ जाएगा। तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं डायरेक्टली किसी भी आर्टिकल को अपनी लाइब्रेरी में सेव करने के लिए, या फिर डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हैं इनको और लेटर ऑन अपने रिसर्च की रेफरेंसिंग के लिए आप इनको यूज़ कर सकते हैं। इंस्टॉल होने के बाद आपके पास Zotero, this is the interface of the Zotero. ठीक है, इसमें आप जो है वो uh, कोई न्यू फोल्डर जनरेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जीन प्रेडिक्शन के लिए uh, मैं uh, जो हैं रिसर्च आर्टिकल जो हैं वो इस तरीके से मैं तमाम आर्टिकल जो हैं वो इसमें जो है वो स्टोर कर सकता हूँ। डिफरेंट लाइब्रेरीज़ बना सकते हैं। ऑलरेडी जो हमारे पास आ, जो है जीन लर्निंग के जितने भी रिसर्च आर्टिकल हैं तो इसे आप यहाँ से कॉपी करके मूव कर सकते हैं फॉर जीन प्रोडक्शन लाइब्रेरी में मूव कर सकते हैं, या फिर ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं जो कि आपके पास ऑलरेडी पहले से रिसर्च आर्टिकल डाउनलोड हैं, तो वहाँ से भी आप कंट्रोल ए करके सेलेक्ट करके इनको स्टोर कर सकते हैं न्यू लाइब्रेरी बना के और उसके बाद उसको मेटा डेटा को रिट्रीव कर सकते हैं। आ, अगर आप डायरेक्टली डाउनलोड करेंगे ज़ोटेरो लाइब्रेरी में तो आपको मेटा डेटा रिट्रीव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी डाउनलोडेड आर्टिकल हैं तो उनके लिए आपको मेटा डेटा को रिट्रीव करना पड़ेगा। तो मैं आपको अभी मेटा डेटा रिट्रीव करना भी सिखा देता हूँ और उसके बाद हम किस तरीके से ज़ोटेरो को यूज़ करेंगे रेफरेंस के लिए वो भी देख लेते हैं। इसी तरीके से हम जो है वो आ, एक नया फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं, for example anti tumour activity, और आपके पास ऑलरेडी जो आ, आ, पहले से डाउनलोडेड डेटा है तो वहाँ उस फोल्डर को आप वहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके वो तमाम आर्टिकल इस फोल्डर में रख सकते हैं और फिर उसका मेटा डेटा रिट्रीव कर सकते हैं। मेटा डेटा का मतलब ये है कि उसमें ऑथर नेम क्या है, ईयर ऑफ पब्लिकेशन क्या है, जर्नल क्या है, उसकी एब्रीवेशन क्या है and all those D O I number. तो ये तमाम डिटेल ऑटोमेटिकली ये टूल आपके लिए ख़ुद रिट्रीव कर लेगा और फिर जहां आपने उसको साइट करना है या रेफरेंस करना है तो वहां आप अकॉर्डिंग टू your requirement उसे आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, मेरे पास ऑलरेडी जो है रिसर्च आर्टिकल डाउनलोडेड हैं। मैं इन तमाम को जो है इनका मेटा डेटा रिट्रीव नहीं है तो मैं उसे किस तरीके से अपनी लाइब्रेरी में लेके जा सकता हूँ। So first you have to select all the article. आप तमाम आर्टिकल्स को सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल ए करके, फिर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे ज़ोटेरो पे, तो आपका ये जो है एंटी ट्यूमर एक्टिविटी के जो फोल्डर है उसमें आ जाएंगे। और अप्रॉक्सीमेटली 32 आर्टिकल्स हैं वन बाय वन इस सिस्टम में, इस लाइब्रेरी में वो कॉपी हो जाएंगे। It would take some time, depend करेगा कि आपके सिस्टम की स्पेसिफिकेशन क्या है, स्पीड क्या है, रैम। तो ये तमाम के आर्टिकल वन बाय वन इस लाइब्रेरी में इंक्लूड हो जाएंगे। जैसे ही ये आर्टिकल इंक्लूड होंगे तो आपने जो है इनका मेटा डेटा जो है वो रिट्रीव करना है। सो नेक्स्ट स्टेप होगा कि हम उन पीडीएफ से किस तरीके से मेटा डेटा को रिट्रीव कर सकते हैं। ओके, लेटेस्ट सॉफ्टवेयर में इस तरीके से है कि जैसे ही आप सॉफ्टवेयर्स में इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने रिसर्च आर्टिकल, तो यहाँ आप स्क्रीन पे देखें वन बाय वन आर्टिकल्स के मेटा डेटा को वो ऑटोमेटिकली जो है वो रिट्रीव करना शुरू कर रहा है। फॉर एग्जांपल फर्स्ट आर्टिकल है तो उसका देखें आपने टाइटल उसने ले लिया है, then authors, then abstract, publication date and all those things. So one by one तमाम आर्टिकल को वो आ, उसका मेटा डेटा रिट्रीव कर रहा है। अगर किसी आर्टिकल का वो मेटा डेटा रिट्रीव नहीं करना आ, नहीं कर रहा तो आपने क्या करना है, उसको लेफ्ट क्लिक करना है उस आर्टिकल को, then आपने उस पर क्लिक करना है रिट्रीव मेटा डेटा। ठीक है, by default latest software later version में ऑटोमेटिकली करेगा, अगर कोई नहीं करता तो you just click and you have to select the option retrieve meta data, तो वो उस आर्टिकल का जो है वो मेटा डेटा रिट्रीव कर देगा। और जैसे ही आपके पास मेटा डेटा रिट्रीव हो जाएगा तो उसको आप साइट करने के लिए उन रिसर्च आर्टिकल को आप यूज़ कर सकते हैं। और it would be easy कि आप डिफरेंट ए पी ए स्टाइल में एम एल ए में शिकागो में या रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री में किसी में भी जो है वो आप डिफरेंट रेफरेंस स्टाइल में even I triple E for physics students तो आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। सो, ये थोड़ा सा टाइम लेगा depend upon your internet connection कि आपका इंटरनेट कनेक्शन या ब्राउजिंग जो है वो स्लो है और डिपेंड करता है कि आपके कितने आर्टिकल हैं तो ये वन बाय वन तमाम आर्टिकल को उनके मेटा डेटा को रिट्रीव करेगा पीडीएफ से। तो इस तरीके से आपके पास एक लाइब्रेरी बन जाएगी और जो भी आर्टिकल जिससे आपने कोई टेक्स्ट को साइट करना है तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। ओके गूगल स्कॉलर से भी जो है वो आप रेफरेंस को जो है वो रिट्रीव कर सकते हैं और वहाँ से डायरेक्टली कॉपी कर सकते हैं जहाँ आपको रिक्वायर्ड हो। For example these double quotes को आप क्लिक करते हैं तो आपके पास साइट्स आ जाते हैं cite so you can cite for M L A A P A Chicago Harvard style और वैनक्योर स्टाइल सो आप क्या करते हैं ए पी ए स्टाइल है let's suppose तो आप इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इसको यूज़ करना है तो you can go for reference section और यहाँ पे डायरेक्टली जो है इसको पेस्ट कर सकते हैं। This is one another way कि आप किस तरीके से क्विकली जो है वो रेफरेंस को साइट करें। बट इन टेक्स्ट साइटेशन जो होगी फॉर एग्जांपल आपने सेकंड पैराग्राफ में इस पर्सन को साइट करना था तो ये फीचर आपको डायरेक्टली गूगल स्कॉलर से नहीं मिलेगा। Irrespective of the Zotero Zotero में आप टेक्स्ट के साथ जिस आर्टिकल से जो भी लाइन कॉपी करेंगे उसको रीफ्रेज करेंगे तो वहाँ साइट भी कर सकते हैं और फिर नीचे रेफरेंस में भी वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो इस तरीके से there are many other option जिसके ज़रिए आप ऑटोमेटिकली रेफरेंसिंग को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। मीन वाइल हमारे जोटेरो की लाइब्रेरी जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है मेटा डेटा रिट्रीव हो चुका है। तो हम देख लेते हैं फॉर एग्जांपल हमें किसी रिसर्च आर्टिकल से कोई एक for example anti tumour activity का रिसर्च आर्टिकल था तो इसे हम साथ यहीं से डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं और यहाँ से मैंने कोई let's suppose एक जो लाइन थी वो कॉपी की है और उसे रीयूज़ किया है। फॉर एग्ज़ाम्पल काइटोसिन की एक्टिविटी को मैंने मॉनिटर करना था और उसके बारे में कुछ लिखा था इसी आर्टिकल से। So I have to cite this article तो मैं फ़र्स्ट यहाँ से इसको कॉपी करूँगा और then मैं इसको वहाँ पे साइट कर लूँगा। फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे ये लाइन कॉपी की थी और मुझे यहाँ पे यूज़ करना था रेफरेंसिंग और रीस्ट्रक्चर ऑफ the text और उसको किस तरीके से लिखना है वो डिफरेंट सिनेरियो है, उसे हम डिफरेंट वीडियो में कवर करेंगे कि आपने रिफ्रेश किस तरीके से कैसे करना है रिस्ट्रक्चर कैसे करना है और राइटिंग स्टाइल आपका क्या होना चाहिए। For example anti tumour activity है तो मैंने यहाँ से लिया। अब जब आपके प्लग इन इंस्टॉल होंगे तो जोटेरो आपका यहाँ मेंशन होगा, ग्रामरली भी इंस्टॉल है, so these are the plugins.
और यहाँ पे आप ऐड या एडिट साइटेशन पे जाएंगे, वहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है आपने क्लासिकल व्यू में जाना है, then anti tumour activity various effect मैंने यहाँ से लिया था, then you click on okay and यहाँ पे आपने जो है this is A P A style और ये यहाँ डायरेक्टली साइट हो गया। फॉर एग्जांपल मैंने किसी और इस लाइन को जो है वो किसी और बंदे ने साइट किया है, तो मैं directly for example it would be taken from second research article that is from biological shift, तो वो डायरेक्टली इसको यहाँ पे साइट कर देगा। फॉर एग्जांपल थर्ड आर्टिकल है, मैंने इस आर्टिकल से characterization of anti cancer potential यहाँ से लिया है, तो मैं इसको साइट करना है तो I can also ये लाइन मैंने इस आर्टिकल से ली है। You have to first rephrase it, मैं डायरेक्टली यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैंने purpose of this video is to tell you about referencing कि आपकी किस तरीके से डायरेक्टली रेफरेंस कर सकते हैं। रिफ्रेसिंग uh, और रीस्ट्रक्चरिंग जो है वो डिफरेंट सिनेरियो है, उसे हम डिफरेंट वीडियो में कवर करेंगे। फॉर एग्जांपल मैंने इसको लिया था from the characterization of anti cancer से और ये डायरेक्टली यहाँ से आ जाएगा। तो और साथ ही अब ये देखें ये साथ साथ बॉटम पे अपडेट हो रहे हैं, रेफरेंस ऑटोमेटिकली आ रहे हैं आपके। और वन वे अनदर is कि अगर आपने तमाम जितने भी आर्टिकल हैं उनकी बिब्लियोग्राफी जनरेट करनी है, you have to select all the articles and then आप क्रिएट करेंगे create bibliography from the item. और फिर आपने देखना है कि अमेरिकन केमिकल सोसाइटी या मेडिकल एसोसिएशन या पॉलिटिकल साइंस एसोसिएशन है या शिकागो मैनुअल स्टाइल है या I triple E style है डिफरेंट, या मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन स्टाइल है, नेचर का डिफरेंट स्टाइल्स हैं, तो उनके मुताबिक अगर आपने जनरेट करना है या वैनक्योर या नेचर के मुताबिक आपने जनरेट करना है, you have to select one option, ठीक है। फिर आप साइटेशन उसकी करना चाहते हैं या बिब्लियोग्राफी करना चाहते हैं तो उसमें से कोई आउटपुट मोड सेलेक्ट करेंगे, then किस फॉर्म में आप उसको सेव करना चाहते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट पैरामीटर के साथ मैं बिब्लियोग्राफी जनरेट करता हूँ, तो आपके पास I store this bibliography on the desktop, तो इस तरीके से आपके पास ऑटोमेटिकली जो है वो बिब्लियोग्राफी जो है वो जनरेट हो जाएगी और इस तरीके से आप वन बाय वन इसको जो है वो साइट भी कर सकते हैं। सो, ये अभी जो हमने बिब्लियोग्राफी जनरेट की थी, रेफरेंसेस जनरेट किए थे, ये आगे हैं। तो इस तरीके से तमाम आर्टिकल ए टू ज़ी जितने भी आपने यूज़ किए हैं वो ऑटोमेटिकली आप उनके रेफरेंस लिस्ट जनरेट कर सकते हैं किसी भी रेफरेंस स्टाइल में। So it's good for you people कि आप अपने काम को क्विकली जो है वो कर सकते हैं और आपको मैनुअली ये सारा काम नहीं करना पड़ेगा। होप सो आपने आज का लेक्चर एंजॉय किया है। If you have any question you can ask me directly. Thank you very much for watching. अल्लाह हाफिज़।
Now last part of the lecture, uh, how can we convert uh, one form of the reference into another form, reference conversion. क्या आप एक एम एल ए है तो उसे ए पी ए में कैसे कन्वर्ट करेंगे, या शिकागो में, या रॉयल सोसाइटी फॉर केमिस्ट्री के रेफरेंस में, या किसी जर्नल की जो रिक्वायरमेंट है साइटेशन स्टाइल की uh, या रेफरेंस स्टाइल की, तो उसमें कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो उसके लिए आप डिफरेंट ऑनलाइन सर्वर यूज़ कर सकते हैं और one of them is D O I citation formatter है। इसमें आपने क्या करना है, सबसे पहले डी ओ आई नंबर को पेस्ट करना है। अब D O I number mostly आप जो रिसर्च आर्टिकल डाउनलोड करते हैं तो उनके टॉप पे आपको यहाँ पे डी ओ आई नंबर्स जो हैं वो आपको नज़र आते हैं। यहाँ से आपने ये D O I number copy कर लेना है, ठीक है। और फिर जो है आपने जो है इस साइट पे जाके D O I citation formatter में जाके ये D O I number paste कर देना है। Then you have to select कि आप उसे किस फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल रॉयल सोसाइटी जो है
वो पीटीसीएल का लगवाया हुआ नेट चेंज करवा ले वो।
रॉयल जो है वो रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री की फॉर्म में मैं कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो I just select it. और इसमें lot of other options are there, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी और ऑप्शंस हैं, lot of lot of options are there, जिसमें आप uh, जो है according to your requirement cell cell research या cell structure and function, journals के रिक्वायरमेंट, जितने जर्नल्स हैं uh, जो अप्रूव्ड जर्नल लिस्ट है उनके अकॉर्डिंगली आप डायरेक्टली यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं। And then you just click on the format, you have to wait for few seconds, आपने कुछ टाइम के लिए वेट करना है। एट the end जो है वो आपके लिए जो है रेफरेंस फॉर्मेट जनरेट कर देगा। This is the reference in this this is the reference converted in the form of Royal Society of Chemistry. तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, तो आप कॉपी कर सकते हैं। तो मल्टीपल एक एक करके आप तमाम डी ओ आई नंबर्स को डाल के या लिस्ट जनरेट करके भी आप मल्टीपल को जो है वो जनरेट कर सकते हैं। और फिर आप अपना जो बिब्लियोग्राफिक पोर्शन होगा तो वहाँ पे आप उसको पेस्ट करके यूज़ कर सकते हैं। Sorry, you have to copy it again, उसको आपने कॉपी करना है, copy here and then you have to paste, जहाँ जो भी रिसर्च आर्टिकल होगा वहाँ उस पोजीशन पे आपने उसको पेस्ट कर देना और फॉर्मेटिंग वगैरह अप्लाई कर देनी। So this is how you can convert one form of the reference into the other form, बड़ी आसानी से आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और बहुत सारे रेफरेंस कन्वर्जन सर्वर हैं जिसमें साइटेशन मशीन भी इंक्लूड है। So hope so you understand uh, all the key points of the lecture. If you have any question you can uh, ask me. Thank you very much. Allah Hafiz.